आप सभी को मेरी तरफ से दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। और आइए मनाते हैं दीपावली आपके साथ। ये पर्व है भारत की खुशहाली का, ये पर्व है धर्म की दिवाली का। जब भारत के एक वनवासी बेटे ने ये बता दिया था त्रिलोक विजेता शत्रु को कि भारत की आन पर बुरी दृष्टि डालने का परिणाम क्या होता है। तो आइए हम मनाते हैं अपने दीपावली का ये त्यौहार जगमगाती हुए दियों के साथ, जगमगाते दियों के कतारों के साथ। राम क्या है, उनका प्रताप क्या है, कुछ इस प्रकार है। उनका सत्कार हम कैसे करेंगे आज दीपावली पे? शुभ दीपों से सत्कार करो, शुभ दीपों से सत्कार करो भारत के गौरव नायक का, पूजन वंदन जयकार करो जानकी संग रघुनायक का, क्योंकि माता सीता के बिना श्री राम अधूरे हैं। आंधियों बीच अंधियारे में दीपक जलना जिनका प्रताप, वानरी रीछ सेना के बल संगर करना जिनका प्रताप, जो काल निशा में बुझे नहीं सूरज भी शीश नवाता है, नरनाहर का पौरुष अथाह, नरनाहर का पौरुष अथाह, वह मनुज नहीं जगत्राता है। कर्तव्यनिष्ठ जग से वरिष्ठ, कर्तव्यनिष्ठ जग से वरिष्ठ, सुरसंत धेनु का पालक है। अवधेश नहीं है वह केवल, अवधेश नहीं है वह केवल, वह लोकों का संचालक है। वो केवल अयोध्या के नहीं अपितु पूरे ब्रह्मांड के नायक हैं। वो हम सब के राजा हैं। उन्होंने केवल भूभाग पर या त्रैलोक्य पर ही नहीं, सभी प्राणियों के मन मस्तिष्क पर भी राज किया है और करते हैं, करते आ रहे हैं, करते रहेंगे सदैव। राम हमारे भारत का गौरव रहे हैं और उनका स्वभाव इतना प्रिय रहा है, इतना स्वच्छ रहा है कि जो भी उनसे मिला वो उनका हो गया, जो नहीं मिला वो भी उनका हो गया। हर प्राणी चाहे जिस संबंध में, परंतु उनका हो गया। कैसे वो निषाद राज को अपने गले से लगाते हैं, मैं बताती हूँ। धूल को उठा के स्वर्ग शीर्ष पे चढ़ा दिया। धूल कहाँ और स्वर्ग कहाँ, स्वर्ग का शीर्ष कहाँ। धूल को उठा के स्वर्ग शीर्ष पे चढ़ा दिया, भक्ति को मिला जो प्रेम, प्रेम को बढ़ा दिया।
भक्ति को मिला जो प्रेम, प्रेम को बढ़ा दिया। खोए प्राण को, खोए प्राण को जैसे देह से मिला दिया, जैसे खोए प्राण को हो देह से मिला दिया। राम ने निषाद को गले से यूँ लगा लिया। और वो कौन कौन से गुण हैं जो राम को राम बनाते हैं, राम को पूर्ण करते हैं, वो ये है, निर्बलों में शक्ति का प्रवाह जो बहा सके, तीन लोक माप के भी अश्रु में नहा सके। तीन लोक माप के भी अश्रु में नहा सके, जो निषाद को भी अपने कंठ से लगा सके, गिद्ध के लिए भी जो चिता स्वयं सजा सके। कहाँ गिद्ध जाति और कहाँ वो रघुवंश के राजकुमार। गिद्ध के लिए भी जो चिता स्वयं सजा सके, राम का चरित्र एक राम ही निभा सके। राम का चरित्र एक राम ही निभा सके। तीन लोक जीत के भी प्रेम धन कमा सके। तीन लोक जीत के भी प्रेम धन कमा सके। थोड़े थोड़े वैभव को लोग लेकर लोग अभिमान करते हैं और जो तीनों लोकों का राजा है उसका अभिमान कितना होना चाहिए। परंतु वो कैसे तीन लोक को जीत करके भी प्रेम धन कम, कमा लेते हैं। सब उनसे प्रेम करते हैं, सब वो सबसे प्रेम करते हैं। और आज अवध में राम आए हैं, पूरी सृष्टि राम राम कह रही है, राम बस राम।